Hello my dear students, welcome back to my channel. I hope you all are doing great. So बच्चों, जैसा कि आप सभी जानते हैं कि हम हमारे चैनल पे Atul Maheshwari Scholarship 2024 का जो एग्ज़ाम है उसकी प्रिपरेशन सभी स्टूडेंट को करवा रहे हैं। तो बच्चों, आज के इस वीडियो में मैं आपके लिए लेकर आई हूँ हिंदी के कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस जो आपके एग्ज़ाम में आ सकते हैं। तो चलते हैं हमारे पहले क्वेश्चन पे। जो हमारा पहला क्वेश्चन है उसके अंदर हमसे पूछा है कि जो प्रतिकूल शब्द है, प्रतिकूल जो शब्द है इसका विलोम शब्द क्या होगा। सो स्टूडेंट्स, जो प्रतिकूल है इसका विलोम होता है अनुकूल। उसके बाद यहाँ पे आपको निराशा का पर्यायवाची ढूंढना है। यहाँ पे आपको चार ऑप्शंस दिए गए हैं निराशा का पर्यायवाची, आशा, हर्ष, विषाद या उन्नति। सो स्टूडेंट्स, जो निराशा शब्द है इसका पर्यायवाची का मतलब है जो इसके जैसा सेम जिसका मतलब हो। सो निराशा का जो पर्यायवाची होगा वो क्या होगा आपका? विषाद होगा। बुद्धि का संग्रह के लिए एक शब्द क्या है? सो बच्चों, बुद्धि का संग्रह अनेक शब्दों के लिए एक शब्द आपने पढ़े होंगे। सो यहाँ पे आपसे पूछा है कि जो बुद्धि का संग्रह होता है उसके लिए एक शब्द बताओ। ज्ञानकोश, विद्यानिधि, ज्ञानवर्धक या विद्यासागर। सो स्टूडेंट्स, इसका आंसर है आपका ज्ञानकोश। सिंह का पर्यायवाची शब्द क्या है? सिंह का पर्यायवाची शब्द जो है वह है आपका यहाँ पर केसरी। ठीक है, क्या है? केसरी जो है सिंह का पर्यायवाची शब्द है। उसके बाद चलते हैं हमारे नेक्स्ट क्वेश्चन पे। क्षीण का विलोम शब्द क्या है? आपके पास ऑप्शंस में क्या क्या है? प्रबल, दुर्बल, स्थूल या पतला। ठीक है, जो क्षीण होता है, क्षीण, ठीक है, इस शब्द का विलोम पूछा है, यानी कि इसका ऑपोजिट आपको बताना है। सो इसका आंसर होगा प्रबल। ठीक है, जो क्षीण है उसका विलोम शब्द क्या होगा आपका? प्रबल होगा। अब चलेंगे नेक्स्ट क्वेश्चन पे। जो स्पष्ट रूप से दिखाई ना दे, अनेक शब्दों के लिए एक शब्द है, जो स्पष्ट रूप से दिखाई ना दे वह क्या होता है? धुंधला होता है, अस्पष्ट होता है, अमूर्त होता है या अदृश्य होता है। तो बच्चों, इसका आंसर होगा अदृश्य। जो भी हमें स्पष्ट रूप से दिखाई नहीं देता उसे हम कहते हैं यह चीज़ अदृश्य है। उसके बाद आपसे यात्रा के पर्यायवाची पूछे गए हैं। यात्रा के पर्यायवाचियों के लिए यहाँ पे आपको ऑप्शंस में गिवन है प्रवास, ओके, भ्रमण गिवन है आपको और गमन गिवन है। और यहाँ पे फोर्थ ऑप्शन में क्या कह रहा है? उपरोक्त सभी। क्या ये चारों के चारों ही यात्रा के पर्यायवाची हैं, तीन के तीनों ही? तो बच्चों हाँ जी, ये तीन के तीनों ही जो है वे क्या है? यात्रा के पर्यायवाची शब्द हैं। मधुर का विलोम शब्द क्या होता है? कटु, अम्ल, कषाय या तिक्त। सो स्टूडेंट्स, मधुर का विलोम शब्द होता है कटु। जो जल्दी नष्ट हो जाए के लिए एक शब्द क्या है? कोई भी चीज़ जो फटाफट से नष्ट हो जाती है उसे हम क्या कहते हैं? क्षणिक, अनित्य, चिरस्थायी या नश्वर। सो बच्चों इसका क्या होगा आपका आंसर? इसका जो आंसर है वह है आपका नश्वर। नश्वर यानी कि जो जल्दी से नष्ट हो जाए। अशुभ का पर्यायवाची शब्द क्या है? दुर्भाग्य, अमंगल, अकाल या दुष्ट। सो स्टूडेंट्स अशुभ यानी कि अमंगल। बालक का बहुवचन क्या होगा? बालक का बहुवचन क्या होगा? बालके, बालकों, बालक या बालिका। सो बच्चों आपको क्या लग, आपको एक वचन और बहुवचन पता होगा। सो बालक का क्या होगा? बहुवचन होगा बालकों। ठीक है, अब चलते हैं हमारे नेक्स्ट पे। नेक्स्ट जो हमारा क्वेश्चन है वो है स्वाभाविक का विलोम शब्द क्या है? ऑप्शंस में है आपके पास अस्वाभाविक, कृत्रिम, अप्राकृतिक या दोषपूर्ण। सो स्टूडेंट्स जो स्वाभाविक शब्द है इसका विलोम शब्द होगा आपका अस्वाभाविक। ठीक है, जो सब जगह विद्वान हो, विद्यमान हो, जो हर जगह है वह क्या है? सर्वव्यापी है, सर्वज्ञ है, सर्वसम्मत है या फिर सर्वशक्तिमान है। जो सब जगह विद्वान है वह है सर्वव्यापी। अब चलते हैं हर्ष का पर्यायवाची शब्द क्या होता है? हर्ष का पर्यायवाची शब्द है आपका आनंद। ठीक है, अब चलो अगले क्वेश्चन पे। प्राचीन, प्राचीन का विलोम शब्द क्या होगा? नवीन होगा। किसी के अधीन होने के लिए एक शब्द, सेवक, शरणागत, अधीनस्थ या भक्त। जो किसी के अधीन होगा वो क्या होगा? वो होगा अधीनस्थ। ठीक है, सो ऑप्शन नंबर सी इसका सही आंसर है। समृद्ध का विलोम शब्द आपसे पूछा है। ऑप्शंस में गिवन है दरिद्र, निर्धन, अशक्त या विफल। समृद्ध का क्या होगा? दरिद्र होगा आपका विलोम शब्द। धनवान के पर्यायवाची पूछे गए हैं, दौलतमंद, धनी, संपन्न या उपरोक्त सभी। सो स्टूडेंट्स ये तीन के तीनों ही धनवान के पर्यायवाची शब्द हैं। सो इसका उत्तर होगा आपका उपरोक्त सभी। ठीक है बच्चों, देन हम चलेंगे हमारे नेक्स्ट क्वेश्चन पे। जो हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है उसके अंदर हमसे पूछा है असफलता का विलोम शब्द इसमें से क्या है। ऑप्शंस में गिवन है आपको सफलता, विफलता, विजय, हार। सो यहाँ पे देखो सफलता, विफलता और हार तीनों का मतलब क्या है? असफलता ही है। तो सिर्फ ऑप्शन में हमारे पास क्या बचा? विजय। विजय जो है वह किसका विलोम हो जाएगा? असफलता का विलोम हो जाएगा। विराम का पर्यायवाची शब्द क्या है? अंत, विरति या फिर विश्राम या ठहराव। सो स्टूडेंट्स इसका है आपका विश्राम। ठीक है, यहाँ पे हमारे उम्मीद बैच के बारे में आपको इन्फॉर्मेशन दी गई है। सो, अगर आपको उसमें ज्वाइन करना है so you can message us on the WhatsApp. अब चलते हैं संज्ञा के क्वेश्चंस पे। बच्चों संज्ञा के क्वेश्चंस आपको ध्यान से देखने हैं। पहला जो आपका क्वेश्चन है उसके अंदर आपसे पूछा है संसार किस प्रकार की संज्ञा है। जो संसार शब्द है वह किस प्रकार की संज्ञा है?
सो यह है हमारे भाववाचक प्रकार की संज्ञा। तुम सर्वनाम, तुम सर्वनाम का कौन सा रूप है? उत्तम पुरुष, मध्यम पुरुष, प्रथम पुरुष या इसमें से कोई नहीं। सो तुम जो सर्वनाम का रूप है वह है मध्यम पुरुष सर्वनाम का रूप। उसके बाद चलेंगे हमारे नेक्स्ट क्वेश्चन पे। जल का पर्यायवाची, आपके पास ऑप्शंस में क्या क्या गिवन है? पेय, पावक, वायु या वारी। ठीक है, जल का आपसे पर्यायवाची पूछा है तो इसमें से क्या होगा जल का पर्यायवाची? वो होगा आपका वारी। राम ने खेला वाक्य में किस वाक्य में ने जो है, ने किसका चिन्ह है? कर्ता का चिन्ह है, कर्म का, करण का या संप्रदान का। ये जो है आपके क्रिया से लिए गए क्वेश्चंस हैं। ठीक है, सो इसका क्या होगा? ये होगा आपका कर्ता का। ठीक है, यहाँ शब्द किस प्रकार का सर्वनाम है? यहाँ निश्चयवाचक, अनिश्चयवाचक, संबंधवाचक या संकेतवाचक। सो स्टूडेंट्स, जो आपका यहाँ शब्द है वह है संकेतवाचक सर्वनाम। जो किस प्रकार का सर्वनाम है? जो है आपका संबंधवाचक सर्वनाम। जो व्यक्ति हमेशा सच बोलता है उसके लिए एक शब्द क्या होगा? सत्यवादी, सचेत, सजग या सत्यप्रिय। सो स्टूडेंट्स, जो व्यक्ति हमेशा सच बोलता है उसका होता है सत्यवादी। उसने किताब पढ़ी वाक्य में पढ़ी किस प्रकार की क्रिया है? अकर्मक क्रिया है या सकर्मक क्रिया है? ठीक है, या फिर द्विकर्मक या सहायक। सो ये है आपकी सकर्मक क्रिया। वह शब्द किस प्रकार का सर्वनाम है? आपको याद कर लेना है, जो वह शब्द है वह है पुरुषवाचक सर्वनाम। गिरा हुआ में गिरा किस प्रकार की क्रिया है? ठीक है, गिरा हुआ में जो गिरा है वह किस प्रकार की क्रिया है बच्चों? अकर्मक है, सकर्मक है, द्विकर्मक है या प्रेरणार्थक क्रिया है? इसका उत्तर होगा आपका अकर्मक क्रिया। जो गिरा शब्द है वह है आपकी अकर्मक क्रिया। उसके बाद भोजन जो शब्द है वह किस प्रकार की संज्ञा है? भोजन शब्द जातिवाचक, व्यक्तिवाचक, भाववाचक या समूहवाचक। तो बच्चों जो आपका भोजन शब्द है वह है आपकी भाववाचक संज्ञा। ठीक है, अब चलेंगे हमारे नेक्स्ट पे। तुम्हारा किस प्रकार का सर्वनाम है? तुम्हारा क्या है आपका शब्द? तुम्हारा। आपके पास ऑप्शंस क्या क्या हैं? अनिश्चयवाचक, निश्चयवाचक, प्रश्नवाचक या संबंधवाचक। सो जो तुम्हारा है वह है आपका संबंधवाचक सर्वनाम। उसके बाद अगला क्वेश्चन, तेज। जो तेज है इसका विशेषण रूप क्या होगा? वह होगा आपका तीव्र। ठीक है, तेजी, तीव्रता, तेजस्वी नहीं है, क्या है? तीव्र है।
Then चलते हैं, कमल खिलता है में खिलता किस प्रकार की क्रिया है? कमल खिलता है, खिलता किस प्रकार की क्रिया है बच्चों? ठीक है, आपको बताना है। खिलता जो है वह है आपकी अकर्मक क्रिया। मुझे उम्मीद है कि अभी तक आपको सारे क्वेश्चंस बहुत ही अच्छे से समझ में आ रहे होंगे। अगर आपको वीडियो अच्छा लग रहा है तो आप हमारे चैनल को ज़रूर ज़रूर सब्सक्राइब करना। ठीक है बच्चों, अब चलते हैं हमारे नेक्स्ट क्वेश्चन पे। उसने उसे पुस्तक दी, वाक्य में दी जो है वह किस प्रकार की क्रिया है? अकर्मक है, सकर्मक है, द्विकर्मक है, सहायक है। दी जो है वह है आपकी द्विकर्मक क्रिया। ठीक है, क्या है? द्विकर्मक क्रिया है। विशाल जो शब्द है उसका विशेषण बना देना है। विशाल शब्द का विशेषण क्या होगा? विशालता, विशालकाय, विशाल कृति या विशाल कुंभ। सो बच्चों ये होगा आपका विशाल काय। जो विशाल शब्द है उसका सही विशेषण क्या है? विशाल काय। राधा ने मिठाई खाई में जो राधा है वह किस प्रकार की संज्ञा है? ऑप्शंस में आपके पास हैं जातिवाचक, व्यक्तिवाचक, समूहवाचक या फिर भाववाचक। सो जो राधा है वह है हमारी व्यक्तिवाचक संज्ञा। बहुत ही आसान क्वेश्चंस हैं ये सारे के सारे, लेकिन कभी-कभी किसी-किसी बच्चे को ये बेसिक इन्फॉर्मेशन भी नहीं पता होती। तो अगर आपको ये नहीं पता है ये सारी चीज़ें तो वीडियो को अच्छे से देखिए और आंसर्स को लर्न करिए। ठीक है स्टूडेंट्स, उसे कल आना है में उसे किस प्रकार का सर्वनाम है? ये जो क्वेश्चन है ये सर्वनाम से है। संबंधवाचक सर्वनाम है, पुरुषवाचक है, निश्चयवाचक है या फिर अनिश्चयवाचक है। तो बच्चों जो उसे है वह क्या है हमारा? वह है हमारा पुरुषवाचक सर्वनाम। उसके बाद चलेंगे हमारे नेक्स्ट क्वेश्चन पे। जो सूरज है उसका भी विशेषण रूप होता है। सो आप बताइए कि सूरज का विशेषण रूप क्या है? सूर्य, सूर्यकांत, सौर या सूर्य प्रकाश। तो बच्चों जो सूरज है उसका विशेषण रूप है आपका सौर। ठीक है, सूरज का विशेषण रूप क्या है आपका? सौर है। लिखने में लिख, लिखने में लिख किस प्रकार की क्रिया है? वही आपके सेम ऑप्शंस हैं जो पहले थे, सकर्मक, अकर्मक, प्रेरणार्थक, सहायक। सो लिख जो है, लिख है हमारी सकर्मक क्रिया। ठीक है स्टूडेंट्स, सो अगर आपको वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को ज़रूर लाइक करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। ठीक है, क्योंकि हम यूट्यूब पे बच्चों को प्रिपरेशन करवा रहे हैं Atul Maheshwari scholarship के लिए। उसके अलावा हमारा बैच भी है जिसको आप ज्वाइन कर सकते हैं। आप हमें व्हाट्सएप पे और टेलीग्राम पे भी ज्वाइन कर सकते हैं।